हेलो एवरीवन, आज है थर्टींथ जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Rail Vikas Nigam के बारे में। पाँच परसेंट की अपर सर्किट लग चुकी है और पिछले दो दिनों में बहुत बड़ी तेजी Rail Vikas Nigam का शेयर दिखा रहा है। हालांकि बाजार में उतनी बड़ी तेजी नहीं है, लेकिन Rail Vikas Nigam के शेयर में काफी बड़ी तेजी है क्योंकि बहुत बड़े ऑर्डर्स इनको मिले हैं और उसके बारे में हम बातचीत भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफी ज्यादा हेल्प करेंगे। तो Rail Vikas Nigam अस्सी के करीब पहुंच चुका है और ये वही लेवल है जहां से इसने गिरावट दिखाई थी, लेकिन एक महीने में दस परसेंट की तेजी है, सिक्सटी थ्री रुपीज से एट्टी रुपीज, बहुत बड़ी रफ्तार है ये। इवन अगर आप बात करो पिछले एक साल की, तो पिछले एक साल में Rail Vikas Nigam का जो शेयर है उसने एक सौ तेईस परसेंट का जंप दिखाया है। आप देख सकते हैं कि तीस रुपए के आसपास था ये शेयर, एक झटके में अस्सी रुपए तक गया था ये। हालांकि उसके बाद करेक्शन भी आया, सिक्सटी थ्री तक भी गया, वापस वहीं पहुंच चुका है जहां से ये टूटना शुरू हुआ था। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो मैंने पहले भी कहा था, इवन जब ये शेयर आपको बीस पे मिल रहा था, तीस पे मिल रहा था कि भैया खरीदो, भूल जाओ खरीद के इसको, आपको हर साल अच्छा डिविडेंड पे करता रहेगा और लॉन्ग टर्म में इनको प्रोजेक्ट मिलेंगे क्योंकि रेलवे में बहुत कुछ करना बाकी है। ठीक है, रेलवे में अभी भी इंडिया की अगर हम बात करें तो बहुत कुछ करना बाकी है। बाहर में अगर आप देखो, जो, जो अगर हम विदेश की बात करते हैं तो वहां पर रेलवे में बहुत कुछ हो चुका है। ठीक है, और इंडिया में अभी भी रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत कुछ करना बाकी है और उसमें Rail Vikas Nigam जो है भैया कई सारे प्रोजेक्ट मिलेंगे इनको। और खबरें अगर आप देखो तो ये भी है कि एक हज़ार एक सौ पचहत्तर करोड़ के आसपास का रेलवे कॉन्ट्रैक्ट मिला है। यही वजह है कि दो दिनों में ये एकदम से रॉकेट बन चुका है। काफी बड़ी तेजी कह सकते हो यहाँ पर कि दो दिनों में इतनी बड़ी तेजी है। और जो प्रोजेक्ट है वो कौन सा है? चेन्नई मेट्रो रेल प्रोजेक्ट। ये काफी बड़ा प्रोजेक्ट है और प्रोजेक्ट जो है वो एक हज़ार पैंसठ दिनों में कंप्लीट भी हो जाएगा। और अच्छी बात है, देखो आने वाले दौर में ना अभी क्या होगा पता है, मेट्रो हो गया, बुलेट ट्रेन हो गई, हालांकि बुलेट ट्रेन में टाइम लगेगा, लेकिन मेट्रोस जो बड़े बड़े शहर है वहां पर मेट्रोस बहुत जल्दी आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, और इवन जो छोटे शहर जो भी धीरे धीरे बड़े बन रहे हैं वहां पर भी आने वाले दौर में मेट्रो कनेक्टिविटी आपको देखने को मिल जाएगी। और ये फ्यूचर है, डेफिनेटली फ्यूचर है ये। और, और, और जो रेलवे है उसको फायदा होगा, जो कंपनी रेलवे सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनियां हैं, और Rail Vikas Nigam डेफिनेटली इसको फायदा है ही यहाँ पर। और यही वजह भी थी कि मैं हमेशा कहता कि खरीदो। ठीक है, इवन कोविड के वक्त ही आपको बारह तेरह पे मिल रहा था, तभी मेरे कई सारे वीडियोस थे कि खरीदा है तो बने रहो, फ्रेश बाइंग की बात है, डेफिनेटली मौके बन रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर बैठो। अभी भी मैं कहूंगा कि देखो भले ही ऑल टाइम हाई पे पहुंच चुका है ये, लेकिन फिर भी बने रह सकते हो। देखो, देखो बीच बीच में थोड़े बहुत झटके लगेंगे, जैसे कि अस्सी से पैंसठ तक गया था ये, बहुत बड़ा झटका था ये, लेकिन दोबारा बाउंस बैक भी तो कर गया ये। तो यही वजह है कि मैं यही कहता हूं कि लॉन्ग टर्म का पोजीशन यहां पर बनाओ, और जब भी टूटेगा ना खरीदारी के मौके होंगे यहां पर।
मिड कैप शेयर है, सोलह हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट है, वॉल्यूम दो करोड़ से भी ज़्यादा के, बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। कंपनी के प्रॉफिट रेवेन्यू शानदार है। सितंबर क्वार्टर में तकरीबन पाँच हज़ार करोड़ का इनका रेवेन्यू था, तीन सौ अस्सी करोड़ का मुनाफा था, तो प्रॉफिटेबल कंपनी है ये। प्रमोटर की seventy eight point twenty percent की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है? गवर्नमेंट है। यहाँ पर एक भी शेयर गिरवी नहीं है। एलआईसी के पास seven point thirty one percent की होल्डिंग देखने को मिल रही है। म्यूचुअल फंड के पास जीरो पॉइंट ट्वेल्व परसेंट की होल्डिंग है। चार म्यूचुअल फंड स्कीम का पैसा लगा है। थर्टी नाइन एफ का पैसा लगा है, वन पॉइंट सेवेंटी सिक्स परसेंट की होल्डिंग है। डिविडेंड भी अच्छा खासा पे कर ही रहा है। और अगर हम बात करने जाए Rail Vikas Nigam को लेकर, तो कोई भी बेचने की बात नहीं कर रहा है, मैं भी नहीं करूंगा यहाँ पर बेचने की बात, क्योंकि मुझे लगता है कि अभी भी रेलवे में बहुत कुछ करना बाकी है। अभी भी हम अपने पुराने रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर पर ही चल रहे हैं। अभी धीरे धीरे हम एडवांस की तरफ आगे बढ़ जरूर रहे हैं, लेकिन अभी भी अगर हम देखें तो कई सारे शहरों में आपको रेलवे में पुराना स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो रेवेन्यू में लगातार तेजी है और ये बढ़ते रहेंगे आने वाले दौर में। प्रॉफिट की भी अगर आप बात करो तो हर साल का प्रॉफिट पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा ही है, कभी कम नहीं हुआ है और आगे भी यही ट्रेंड रहेगा। अगर अगर इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो अभी तक कोई डेट सामने नहीं आई कि दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट्स कब आएंगे, लेकिन उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्दी इनके नतीजे आ जाए और कुछ अपडेट मिल जाए। यहाँ पर Rail Vikas Nigam देखा जाए तो परफॉर्मेंस इनका अच्छा नहीं रहा है उतना अच्छा, लेकिन फिर भी अच्छा रहा है मेरे हिसाब से। लेकिन वैल्यूएशन की बात करें तो थर्टीन का पी है जो कि सस्ता अभी भी है, सेक्टर पी चौबाईस का है और इसीलिए हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट भी कह रहे हैं कि खरीदारी करो। और शेयर होल्डिंग में जैसे कि प्रमोटर की बहुत सारी होल्डिंग है सेवेंटी एट पॉइंट ट्वेंटी, जो कि सेबी का रूल कहता है कि पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। तो चांस है कि इस बार जो सरकार है वो अपनी कुछ होल्डिंग को बेचेंगे, तकरीबन पचहत्तर परसेंट तक इसको लेकर आएंगे एफपीओ के जरिए या कोई भी तरीके से अपनी होल्डिंग को कम करेंगे, डिस्काउंट प्राइस पे ऑफर करेंगे, क्या करेंगे तो वो देखना रहेगा। लेकिन हाँ, सरकार अपनी होल्डिंग को कम जरूर करेंगे आने वाले दौर में और जो सेबी का रूल है पचहत्तर परसेंट का वहां तक लेकर भी आएंगे। तो Rail Vikas Nigam, देखो मैं रेलवे में काफ़ी ज़्यादा मैं बुलिश हूँ, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म दोनों के लिए ही। और मुझे लगता है कि रेलवे से जुड़े हुए जो कंपनियां हैं, सरकारी कंपनियां हैं खास करके, चाहे वो Rail Vikas Nigam हो या आईआरएफसी हो, मुझे जो पसंद आती है दो कंपनियां वो Rail Vikas Nigam और आईआरएफसी है। आईआरसीटीसी मैं उतना ज़्यादा पसंद नहीं कर रहा हूं क्योंकि ऑलरेडी वो काफ़ी महंगा हो चुका है। और दूसरी बात, सरकार की पॉलिसी बहुत ज़्यादा यहाँ पर डिपेंड करती है आईआरसीटीसी के ऊपर, क्योंकि कहीं ना कहीं इनका अगर मान लो कि सरकार आने वाले दौर में प्राइवेट प्लेयर को एंट्री दे देती है तो एक दिक्कत होती है आईआरसीटीसी को। लेकिन Rail Vikas Nigam हो गया, आईआरएफसी हो गया, ये वो कंपनियां हैं जहां पर प्राइवेटाइजेशन आपको बहुत मिनिमम देखने को मिलेगा, बहुत कम होगा वहां पर। क्योंकि आईआरएफसी की जहां तक अगर मैं बात करूं तो वो रेलवे को फाइनेंस करती है। बड़े बड़े बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट की बात हो, मेट्रो प्रोजेक्ट की बात हो, आईआरएफसी से पैसा लिया जाता है और काफ़ी बड़ा उनका फायदा भी है। और अगर आप देखो तो चार परसेंट की तेज़ी भी आईआरएफसी में देखने को मिली है। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो नीचे के लेवल पर जब ये बीस रुपये के आसपास था, कई सारे वीडियोस थे, खरीदो भूल जाओ, खरीदो भूल जाओ।
और इरकॉन भी मुझे पसंद है, तो वहाँ पर भी नज़र होनी चाहिए। लेकिन बात करते हैं अभी सिर्फ Rail Vikas Nigam की, तो मैं मानता हूँ कि कई सारे प्रोजेक्ट आने वाले दिनों में आपको देखने को मिलेंगे, चाहे वो मेट्रो से जुड़े हुए प्रोजेक्ट हो या फिर अभी बुलेट ट्रेन की भी बातें हो रही है या फिर उससे जुड़े हुए प्रोजेक्ट हो। तो आने वाले दौर में सरकार जो है वो बहुत बड़ा हैवी एक्सपेंशन जो है वो रेलवे सेक्टर में करने वाली है, इंफ्रास्ट्रक्चर में भी करने वाली है। और ऐसे में Rail Vikas Nigam जैसी कंपनियों को यहाँ से बहुत बड़ा फायदा होगा, क्योंकि जब बात आती है प्रोजेक्ट की, टेंडर देने की, तो कहीं ना कहीं इस कंपनी को कंसिडर किया जाता है। जैसे कि चेन्नई मेट्रो रेल में इनको कंसिडर किया गया, वैसे ही और भी कई सारे प्रोजेक्ट में Rail Vikas Nigam काम कर रही है और आगे भी आपको काम करती हुई नजर आएगी। तो यही कहूँगा, खरीदारी करी है, बने रहो, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ से ये 100 पे जाएगा, 200 पे जाएगा। अगेन थोड़ा बहुत करेक्शन दिखाएगा ये, जैसे कि पहले भी इसने दिखाया था करेक्शन, जैसे कि अगर आप देखो 80 पे जाने के बाद टूटा था, थोड़ा बहुत करेक्शन दिखाएगा। तो उस करेक्शन में डरने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि खरीदारी के ऑप्शन ढूंढने चाहिए। और अगर ये टूटेगा तो खरीदारी के मौके ज़रूर बनते हुए नज़र भी आएंगे। यहाँ पर लॉन्ग टर्म का गेम खेलिए, शॉर्ट टर्म का नहीं। बहुत कम वक्त में बहुत बड़ी तेज़ी दिखाई है तो कंसोलिडेट भी करेगा कुछ वक्त के बाद। तो अगेन कहूँगा उसमें डरना मत, बस ये है कि लॉन्ग टर्म के लिए आपको यहाँ पर बने रहना है। तो खरीदारी करिए, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है, मेरे हिसाब से अगर यहाँ से गिरावट आती है, क्योंकि दो दिन में काफ़ी ज़्यादा दौड़ भाग चुका है ये, और अगर करेक्शन आता है 70 रुपये के नीचे जाता है तो खरीदारी के मौके, मतलब कि थोड़ी बहुत क्वांटिटी ऐड करने के मौके वहाँ पर बन सकते हैं। उसके अलावा एक और कंपनी है I R F C, thirty four rupees का ये शेयर है, अच्छा डिविडेंड पेइंग शेयर है ये, रेलवे से जुड़ी हुई कंपनी है, सरकारी कंपनी है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो लेकर आऊँ तो कमेंट में I R F C जरूर लिखेगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना जल्दी वीडियो आएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर कर चैनल अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Rail Vikas Nigam के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.